कभी हवा में कलाबाजी दिखाना कभी उढ़कर नदी पार करना और कभी येर वॉकिंग जैसा खतरनाग इस्टंड यकिनन आप और हम ऐसा इस्टंड देखते ही दातों तले अंगुली दबालेंगे वीडियो में दिखने वाला ये सक्स कोई फिल्मी हीरो नहीं है बलकि ऐसाधान परवार और अलमोला जिले के मासी सेत्र के रहने वाले चमन बर्मा है और कर्तब से महज 20 साल की उमर में चमन आज देश दुनिया में सोसल मीडिया पर खूब वैरल हो गए है पहाल के इस लड़के का टेलेंट देख सभी लोग हैरान है लियाजा चमन पहाल के इवाउं की तरह फोज में जाना चाते थे लेकिन किसी कारण वश हुए फोज में सामिल नहीं हो सके आर्मी की तयारियां करते करते चमन हवा में कलाबाजिया दिखाने लगे महज आट मेने की मेनत ने चमन को देज भर में चांदी की तरह चमका दिया उनके इसी मेनत और लगन ने येर वोकिंग जैसे खतरनाक इस्टंड में उन्हें महारती बना दिया युआ वर्ग चमन का इस्टंड काफी परसंद कर रहे हैं यही कारण है कि सोसल मीडिया में उनके लाखों फॉलोवर्स हैं अलमुला जिले के ग्राम पंचाथ कनौली के रहने वाले 20 वर्षिय चमन द्वारहाट महविद्यालय में बीए थर्ड इयर के साथ रहे उनके पिता बिरजलाल वर्मा वाहन चालक है पाहलों में आज भी असुबिधाएं जरूर हैं लेकिन चमन जैसे जुनूरी लड़कों के सामने असुबिधाएं भी मात खा जाती हैं चमन जैसे पाहल की तरह होशला रखने वाले गाउं में सहगणों युआ हैं अगर उन्हें भी अच्छी ट्रेनिंग मिल जाए तो यकीन माने वे भी खेलों में राजी के लिए मैडल जी सकते हैं चमन को अच्छी ट्रेनिंग और कोज की जरुवत है लियाजा प्रदेश के मुख्यमंतरी पुषकर सिंग्धामी ने चमन को फोन कर हर संभाव मदद दिलाने का भरोसा दिलाया है दोस्तो अगर वाइरल बॉई को अच्छा कोज मिल जाए तो यकीन माने जरूर यह लड़का उत्राखन और भारत का चमकता हुआ नाम बनेगा जैसा जुनूर और तेजर चमन रखते हैं इससे यह तो साफ है कि अपने गाम और जिले को राष्टी और अंतराष्टी इस्तर पर वह जरूर ले जाएंगे दोस्तो चमन के इस तरह की इस्टंट बाजी को लेकर आप क्या सोचने हैं हमें कॉमेंस कर जरूर बताएं